हेलो दोस्तों, आज हम कर रहे हैं कक्षा 10th में क्षितिज भाग दो के अंतर्गत पद्य भाग के अंदर बच्चों लक्ष्मण परशुराम संवाद के Question Answer. इस पाठ का हिंदी अनुवाद भी मैं अपने चैनल पर करवा चुकी हूँ, मतलब बिल्कुल सरल व्याख्या, वो भी आप सर्च करेंगे तो आपको बहुत आसान शब्दों में मिलेगी। आज हम कर रहे हैं इस पाठ के Question Answer. देखिए जो आपके पास में पहला क्वेश्चन है वो है, परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष के टूट जाने के लिए कौन-कौन से तर्क दिए? तो इसका उत्तर देखिए, परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष के टूटने के निम्नलिखित तर्क दिए। जब परशु, राम द्वारा परशुराम जी का धनुष टूट गया, परशुराम जी का क्या मतलब, शिव का धनुष टूट गया जनक सभा में, स्वयंवर में, सीता स्वयंवर में, तब जब परशुराम क्रोधित होकर के आए तो उस समय जो उन्होंने क्वेश्चन पूछे, प्रश्न पूछे, उसका लक्ष्मण ने उत्तर क्या दिया? तो इसका देखिए, पहला आएगा, परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष के टूटने के निम्नलिखित तर्क दिए। धनुष पुराना तथा अत्यंत जीर्ण था, जीर्ण मतलब कमजोर। दूसरा है, राम ने इसे नया समझकर हाथ लगाया था पर कमजोर होने के कारण वह छूते ही टूट गया। तीसरा जो उन्होंने तर्क दिया वो है, मेरी दृष्टि में सभी धनुष एक समान है, यानी कि लक्ष्मण की दृष्टि में सभी धनुष एक समान है। ऐसे पुराने धनुष के टूटने पर लाभ हानि की चिंता करना व्यर्थ है। तो ये चार जो तर्क थे वो लक्ष्मण ने परशुराम को दिए। दूसरा क्वेश्चन आपके पास में आता है, परशुराम के क्रोध करने पर राम और लक्ष्मण की जो प्रतिक्रियाएं हुई उनके आधार पर दोनों के स्वभाव की विशेषताएं अपने शब्दों में लिखिए। तो यहाँ पर जो दोनों का बीच में संवाद हुआ था परशुराम और लक्ष्मण का, राम लक्ष्मण का, इनके संवाद के अनुसार आपको राम और लक्ष्मण की विशेषताएं लिखनी है। तो देखिए राम की विशेषताएं हैं, राम का स्वभाव अत्यंत विनम्र था। दूसरा है राम निडर थे, साहसी थे, धैर्यवान थे तथा मृदुभाषी थे। तीसरा है वे बड़ों के आज्ञाकारी तथा आज्ञापालक थे। अब फिर आता है लक्ष्मण की विशेषताएं। लक्ष्मण में वाक्पटुता कूट कूट कर भरी थी, यानी कि बोलने में चतुराई वो उनके अंदर कूट कूट कर भरी थी। उनका स्वभाव तर्कशील था, वे बुद्धिमान तथा व्यंग्य करने में निपुण थे। वे प्रत्युन्न प्रत्युन्न प उत्पन्न मति थे, मतलब हाथों हाथ जवाब देने में जो होता है ना, जैसी अवस्था आएगी उस जो प्रश्न आएगा उसका उत्तर तुरंत देने में वो निपुण थे। वे वीर किंतु क्रोधी स्वभाव के थे, वीर थे लेकिन क्रोधी स्वभाव के थे। अब आते हैं हमारे, तो चलिए बच्चों तीसरा प्रश्न देखते हैं हम। क्या है प्रश्न हमारे पास में, लक्ष्मण और परशुराम के संवाद का जो अंश आपको सबसे अच्छा लगा उसे अपने शब्दों में संवाद शैली में लिखिए, यानी कि बातचीत की शैली में लिखना है। इसका उत्तर देखिए, मुझे लक्ष्मण और परशुराम के संवाद का यह अंश तुम्हें तो कालू हाँक जनुलावा बार बार मोहि लागी बुलावा, यह जो अंश है विशेष रूप से मुझे बहुत अच्छा लगा। यह अंश संवाद शैली में इस प्रकार से है। अब बच्चों, जब अगर ऐसा क्वेश्चन वैसा पूछा नहीं जाता है पेपर में, लेकिन अगर बाई चांस आ जाए बोर्ड परीक्षा में, तब आपको जरूरी नहीं है आपको यही आंसर लिखना है। आपको जो सर्वाधिक अच्छा लगे वो भी आप लिख सकते हैं, लेकिन लिखना इसी पैटर्न पे है कि वास्तव में जो उसके अंदर कहा गया है उसी को आपने संवाद शैली में लिखा है। जो भी आपको याद है पाठ में कि भाई हाँ, मैंने लक्ष्मण का, राम का, परशुराम का ये संवाद अच्छी तरीके से पढ़ा है और मुझे अच्छी तरीके से याद है कि लक्ष्मण ने ये बोला, परशुराम ने ये बोला, राम ने ये बोला, तो आप वो भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो इन ऐसे क्वेश्चंस में आंसर्स गलत नहीं होते। तो अब हम इस वापस प्रश्न पर आते हैं। तो इसका उत्तर है, देखिए, परशुराम अपनी वीरता की डींग हाँकते हुए लक्ष्मण को हराने की को डराने के लिए बार बार फरसा दिखा रहे हैं। लक्ष्मण व्यंग्य में परशुराम से कहते हैं, लक्ष्मण क्या कहते हैं, देखिए संवाद शैली में लिखा है इसलिए बातचीत की शैली में, आप तो बार बार मेरे लिए काल यानी कि मौत को बुलाए जा रहे हैं। परशुराम कहते हैं तुम जैसे धृष्ट बालक के लिए यही उचित है। अब इसका उत्तर देते हैं लक्ष्मण क्या कहते हैं, काल कोई आपका नौकर है जो आपके बुलाने से भागा भागा चला आएगा। तो ये उत्तर है आपके पास में लक्ष्मण और परशुराम के संवाद में जो मुझे सबसे अच्छा अंश लगा उसका उत्तर। अब हम चलते हैं चौथे प्रश्न की ओर। चौथा प्रश्न है आपके पास में, देखिए बच्चों, परशुराम ने अपने विषय में सभा में क्या क्या कहा, निम्न पद्यांश के आधार पर लिखिए। परशुराम ने अपने विषय में क्या क्या कहा, क्या क्या बड़ाई की, जो पद्यांश है वो देखिए, पद्यांश भी आपको दे रखा है। बाल ब्रह्मचारी अति कोही, विश्वविदित क्षत्रिय कुल द्रोही, भुजबल भू भूमि भूप विनु किहिनी, विपुल बार महिदेव नह दीनी। महिदेव नह मतलब आ, जो नहीं होते ब्राह्मण, ब्राह्मणों को दे दिया। मैंने कितनी बार क्षत्रियों का विनाश किया, उनसे भूमि को जीता है और मैंने ब्राह्मणों को उस भूमि का दान कर दिया है। सहस बाहु सहस बाहु भुज छेद निहारा, परशुलोक महिप कुमारा। इस सहस बाहु से मैंने सहस, इस फरसे से मैंने सहस बाहु का भी वध कर दिया था। इसको देखो, माँ तो पिताहु पितही जनी सोच बस करसी महेश किशोर, गर्भ न के अर्भक दलन परशुमोर अति घोर। तो इन पंक्तियों के आधार पर परशुराम की चारित्रिक विशेषताओं का विश्लेषण करना है यहाँ पर। ये देखिए, परशुराम ने अपने बारे में कहा <clears throat> कि मैं बाल ब्रह्मचारी और स्वभाव से बहुत ही क्रोधी हूँ। मैं क्षत्रिय कुल का नाश करने वाले के रूप में संसार में प्रसिद्ध हूँ। क्षत्रिय कुल द्रोही परशुराम ने सात बार इस पृथ्वी को क्षत्रियों से विहीन कर दिया था। मैंने अपनी भुजाओं के बल पर अनेक बार पृथ्वी के राजाओं को पराजित किया, उनका वध किया और जीती हुई पृथ्वी ब्राह्मणों को दान में दे दी। उन्होंने कहा कि मेरा फरसा बहुत ही भयानक है, इससे मैंने सहस्त्रबाहु की भुजाएं काट दी हैं। यह फरसा इतना कठोर है कि गर्भ के बच्चों की भी हत्या कर देता है। तो यह है आपके पास में ये आता है इस प्रश्न का उत्तर कि परशुराम ने इस पद्यांश के आधार पर अपने बारे में क्या कहा है। तो पद्यांश की हिंदी आएगी आपको अच्छी तरीके से, तो आप इसका उत्तर बहुत अच्छे तरीके से लिखेंगे, लिख पाएंगे। पद्य में बच्चों यही बात है कि पद्य को आपको बहुत अच्छी तरीके से समझना होता है, उसका अर्थ समझना होता है, उसके बाद में आप उसके आंसर्स बहुत आराम से दे सकते हैं। अब अगला है आपके पास में प्रश्न, देखिए पांचवा, लक्ष्मण ने वीर योद्धा की क्या क्या विशेषताएं बताई हैं? तो इसका उत्तर है, लक्ष्मण ने वीर योद्धा की निम्नलिखित विशेषताएं बताई हैं। पहली जो विशेषता है, वीर योद्धा रण क्षेत्र में शत्रु के समक्ष पराक्रम दिखाते हैं। दूसरी है, वे शत्रु के समक्ष अपनी वीरता का बखान नहीं करते हैं। तीसरा है, वे ब्राह्मण, देवता, गाय और प्रभु भक्तों पर पराक्रम नहीं दिखाते हैं। चौथा है, वे शांत, विनम्र तथा धैर्यवान होते हैं। पांचवा देखिए, वीर क्षोभ रहित होते हैं तथा अपशब्दों का प्रयोग नहीं करते। तो ये आपके पास में पांच विशेषताएं आ गई हैं जो लक्ष्मण ने वीर योद्धा की बताई हैं, पांच पॉइंट में, पांच बिंदुओं में। बहुत सरल भाषा में प्रश्न उत्तर है बच्चों, ध्यान से पढ़िएगा। अपनी कॉपी में अगर करने हैं तो कॉपी में भी कर लीजिएगा और परीक्षा की दृष्टि से बहुत उपयोगी और बहुत सरल भाषा में समझाए गए प्रश्न हैं। अब हम चलेंगे छठे प्रश्न की ओर। छठा प्रश्न क्या है हमारी पाठ्य पुस्तक का? छह नंबर प्रश्न में देखिए बच्चों, छह नंबर प्रश्न में क्या है? सब क्वेश्चन है, साहस और शक्ति के साथ विनम्रता हो तो बेहतर है, इस कथन पर अपने विचार लिखिए। तो इसका उत्तर है, यह सत्य है कि साहस और शक्ति हर व्यक्ति के व्यक्तित्व की शोभा बढ़ाते हैं तथा योद्धाओं के लिए ये गुण अनिवार्य भी हैं, किंतु इनके साथ यदि विनम्रता का मेल हो जाए तो ये और भी उत्तम बन जाते हैं। विनम्रता के अकारण होने वाले वाद विवाद या अप्रिय घटनाएं होते होते रुक जाती हैं। विनम्रता शत्रु के क्रोध पर भी भारी पड़ती है। अपनी विनम्रता के कारण व्यक्ति विपक्षी के लिए भी सम्मान का पात्र बन जाता है। अब देखिए आपके पास में सेवन नंबर क्वेश्चन में भाव स्पष्ट करने हैं। आपके पास में तीन पद्यांश दे रखे हैं। तीन पद्यांश मतलब तीन जो पद्यांश के हैं छोटे छोटे से अर्थ दे, वो पंक्तियां दे रखी हैं, उनके भाव स्पष्ट करने हैं, यानी कि उनका सरलार्थ करना है, उनमें क्या बता रखा है वो करना है। देखिए, विहसी लखनु बोले मृदुबानी, अहो मुनीसु महाभटमानी, पुनि पुनि मोहु मोहि दिखाव कठारू, चाहत उड़ावन फूकी पहाड़ी पहाड़ू। तो ये है आपके पास में पहला। दूसरा है, यहाँ कुमड़वतिया को ही नाई, जे तर्जनी देखी मर जाही, देखी कुठार सरासन बाना, मैं कछु कहा सही तभी माना। तीसरा देखिए, गादी सुनु हृदय हसी मुनि ही हरि हरे सूझ, अय मैं खांड न उख मैं अजहु न बूझ अबूझ। तो इसमें पहला जो है आपके पास में, इसका अर्थ जब हम स्पष्ट करते हैं, विहसी लखन बोले मृदुबानी, यानी कि परशुराम अपने बड़बोलेपन से लक्ष्मण को डराने की असफल कोशिश करते हैं। असफल मतलब असफ, उनकी कोशिश सफल नहीं होती, वो उनको डराने में कामयाब नहीं हो पाते, सफल नहीं हो पाते। ठीक है, इस पर लक्ष्मण ने कोमल वाणी में हंसते हुए परशुराम से व्यंग्यपूर्वक कहा, विहसी लखन बोले मृदुबानी, हंसते हुए व्यंग्यपूर्वक मधुर वाणी में कहा, क्या कहते हैं देखिए, अहो मुनीसु महाभटमानी, हे मुनि श्रेष्ठ मुनि आप तो महान योद्धा अभिमानी हैं, महाभटमानी आप तो बहुत बड़े अभिमानी हैं, बहुत बड़े योद्धा हैं। पुनि पुनि मोहि दिखाओ कटारो, अर्थात आपने फरसे पर बार बार जो आपने कंधे पर अपना फरसा धारण कर रखा है मुझे बार बार डराने का प्रयास कर रहे हैं, उस फरसे से मुझे बार बार डराने का प्रयास कर रहे हैं। पुनि पुनि मोहि दिखावो कटारो, अपने फरसे को आप मुझे दिखा करके बार बार डराने का प्रयास कर रहे हैं। चाहे तो उड़ावन फूकी पहाड़ू, और आप चाहते हैं कि मानो फूंक मार करके मैं पहाड़ को उड़ा दूंगा। किसी आप ये चाहते हैं कि आप फूंक मार करके किसी विशाल पर्वत को उड़ाना चाहते हैं। तो ये हुआ आपके पास में पहली जो पद्यांश है उसका अर्थ। दूसरा देखिए, यहाँ कुमड़ बतिया कोई नाही जे तर्जनी देखी मर जाही, देख कुठारु सरासन बाना मैं कछु कहा सहित अभिमाना। ये भी <clears throat> Lakshman का ही है सम व्यंग्य परशुराम के ऊपर। परशुराम को कहते हैं, देखिए परशुराम बार बार तर्जनी उंगली दिखाकर लक्ष्मण को डराने का प्रयास कर रहे थे। यह देख लक्ष्मण ने परशुराम से कहा कि मैं सीताफल की नवजात बतिया यानी कि फल के समान नहीं हूँ। यहाँ कुमड़ बतिया कोई नहीं, यहाँ पर वो छुई मुई का फूल नहीं होता बच्चों, कुमड़ बतिया जिसको छूते ही उंगली लगाते ही अपने डर जाए, यानी कि वो सिकुड़ जाए उसकी पत्तियां, ठीक है ना, कि छुई मुई का फूल भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पर। कि सीताफल की नवजात बतिया यानी कि फल के समान नहीं हूँ जो आपकी तर्जनी के इशारे से डर जाऊंगा, छुई मुई के फूल नहीं हूँ जो मैं आपकी तर्जनी के इशारे से, आपकी उंगली के इशारे से डर जाऊंगा। देख कुटार सरासन माना मैं कछु कहा सही तभी माना, मैंने आपके प्रति जो भी कुछ कहा है आपको फरसे और धनुष बाण से सुसज्जित देख करके ही अभिमान पूर्वक कहा है कि मेरे सामने भी कोई योद्धा खड़ा है, मैं स्वयं को योद्धा अच्छा योद्धा मानता हूँ, और मैंने आपको भी जब आपके हाथ में फरसे को देखा, धनुष बाण को देखा, तो मैंने आपको भी एक अच्छा योद्धा मानते हुए ही मैंने आपके सामने ये अभिमान पूर्वक वचन कहे हैं। अब देखिए अगला है जो आपके पास में, गादी सुनो कह हृदय हसी मुनही हरिहर सूझ, अह मैं खांड न उख मैं अजहु न बूझ अबूझ। तो इसका उत्तर देखिए, परशुराम की दंभ भरी, दंभ भरी क्या होता है, घमंड पूर्वक, घमंड पूर्वक जो बातें थी जब वो विश्वामित्र ने सुनी, गादी सुनो यहाँ पर आया है विश्वामित्र के लिए, ये भी ध्यान रखना बच्चों, छोटा सा क्वेश्चन है। गादी सुनो यहाँ किसके लिए आया है, ये पंक्ति दे करके यहाँ पे ये पूछ लिया जाता है, तो यहाँ गादी सुनो किसके लिए आया है, विश्वामित्र के लिए आया है। परशुराम की दंभ भरी बातें सुन विश्वामित्र मन ही मन उनकी बुद्धि पर हंसने लगे। वे मन ही मन कहने लगे कि मुनि को सावन के अंधे की बातें सब कुछ हरा ही हरा दिख रहा है, अर्थात वे राम, राम लक्ष्मण को भी दूसरे साधारण क्षत्रिय बालकों के समान ही कमजोर समझ रहे हैं। उन्हें राम लक्ष्मण की शक्ति का अंदाजा नहीं है, जिन्हें वे गन्ने की मीठी खांड समझ रहे हैं, जबकि वे शुद्ध लोहे से फौलाद के हथियार की तरह मजबूत तथा शक्तिशाली हैं। तो ये हुआ है आपके पास में सात नंबर क्वेश्चन का आंसर। अब हम करेंगे आठ नंबर क्वेश्चन। चलिए एट नंबर क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। एट नंबर क्वेश्चन क्या है आपके पास में? पाठ के आधार पर तुलसी के भाषा सौंदर्य पर दस पंक्तियां लिखिए। तो इसका उत्तर है श्री तुलसीदास जी हिंदी साहित्य आकाश में दीप्तमान नक्षत्रों में सबसे दीप्त नक्षत्र हैं, यानी कि सबसे दैदीप्यमान नक्षत्र हैं। तुलसी की बात कर रहे हैं हम, तुलसीदास की बात कर रहे हैं। उनके काव्य से स्पष्ट है कि भाषा पर उनका पूर्ण अधिकार था, पूरा अधिकार था। इनका काव्य अवधी भाषा का उत्कृष्ट रूप है। तुलसी ने ब्रज और अवधी दोनों में लिखा है, लेकिन अधिकतर उनकी रचनाएं अवधी में ही मिलेंगी। भाषा में कितनी कोमलता, सुकोमलता, सहजता, सरलता है, इसका अनुभव पाठक को स्वयं होने लगता है। अवधी भाषा की पराकाष्ठा तुलसी जी के रामचरितमानस के कारण है, यह कहना अतिशयोक्ति नहीं है। अतिशयोक्ति यानी कि बढ़ा चढ़ा करके कहना नहीं है। उनके काव्य में बहुत अच्छा नाद सौंदर्य है, जिसे सामान्य से सामान्य जन गाकर भाव विभोर हो उठता है। काव्य में गेयता है। लोक जीवन से जुड़ी लोकोक्तियों और मुहावरों ने काव्य को सजीव बना दिया है, जिससे काव्य में प्रवाह आ गया है। बिखरा हुआ विविध अलंकारों का सौंदर्य, यत्र तत्र संस्कृत निष्ठ शब्दों का प्रयोग अर्थ की गंभीरता को प्रदान करता है। सूक्ति प्रयोग आदि को देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि व्याकरण साहित्य पर उनका पूरा अधिकार था। काव्य में वीर रस की अभिव्यक्ति सर्वत्र है, यानी कि वीर रस उन्होंने इस आपने जो बता रखा है राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, उसमें पूरे में वीर रस है जो पाठक को उद्वेलित करती है, जो पाठक के अंदर भी वीर रस का संचार करती है। चौपाई और दोहा छंद का प्रयोग है जिसे सरलता से लयबद्ध गाया जा सकता है। यहाँ तुलसी ने नीति परक प्रसंगों का खूब चित्रण किया है, जो प्रेरणा स्रोत के रूप में मनुष्यों को प्रेरित करते हुए प्रतीत होते हैं। इस तरह भाषा उनकी अनुगामिनी है, यानी कि उनका अनुसरण करने वाली है। जैसा वो चाहते हैं भाषा को अपने रूप में ढाल लेते हैं। ऐसा लगता है कि जैसे उन्होंने जिस बात को जिस तरह कहना चाहे है उसी के अनुकूल शब्द स्वयं चल करके आ गए हैं, यानी कि भाषा उनके अनुकूल हो गई है। तो ये है आपके पास में तुलसी के पाठ के आधार पर तुलसी के भाषा सौंदर्य की विशेषताएं कि भाषा सौंदर्य उनका कैसा है। अब हम चलते हैं नौ नंबर क्वेश्चन पर। इस पूरे प्रसंग में व्यंग्य का अनूठा सौंदर्य है, उदाहरण के साथ स्पष्ट कीजिए। इस पूरे प्रसंग में राम लक्ष्मण परशुराम संवाद है ना, जो इसका प्रसंग है, इसमें व्यंग्य बहुत स्थल पर आई है कि एक दूसरे के ऊपर जो कटाक्ष किए गए हैं, व्यंग्य किए गए हैं, वो अंश अब हमें ढूंढ के बताने हैं कि कौन से हैं वो अंश, कौन से स्थल हैं वो वो देख बताने हैं। इस पूरे प्रसंग में व्यंग्य का अनूठा सौंदर्य समाया हुआ है। लक्ष्मण तो मानो परशुराम पर व्यंग्य की प्रतीक्षा में रहते हैं। वे व्यंग्य का कोई अवसर नहीं छोड़ते हैं। उनके व्यंग्य में कहीं वक्रोक्ति है तो कहीं व्यंजना शक्ति, शब्द शक्ति का। व्यंग्य की शुरुआत पाठ की तीसरी पंक्ति से ही होने लगती है। देखिए आपके पास में, सेवक सोजो करे सेवकाई, अरि करनी करी करे लड़ाई, ये जो है आपके पास में पंक्ति।
ये कहते हैं, ठीक है। दूसरे अवसर पर व्यंग्यपूर्वक बातों का क्रम तब देखने को मिलता है जब लक्ष्मण परशुराम से कहते हैं, पहला ये जो आपकी पंक्ति आई है ना, ये परशुराम ने क्या रखी है। दूसरी जो पंक्ति आ रखी है वो देखिए, लक्ष्मण कहते हैं, लखन कहा हसी हमरे जाना, सोनहु देव सब धनुष समाना, काछति लाभ जून धनु तोरे, देखा राम नयन के भोरे। ये पंक्ति लक्ष्मण कहते हैं परशुराम को। एक अन्य अवसर पर लक्ष्मण परशुराम के दम्भ एवं गर्वोक्ति, यानी कि जो उनके ऊपर उन स्वयं को स्वयं का अपने ऊपर घमंड है, गर्व है, उस उक्ति के ऊपर लक्ष्मण व्यंग्य करते हुए क्या कहते हैं, पुनि पुनि मोही दिखावो कठारू चहत उड़ावन फूकी पहाड़ू, यहाँ कुमर बतिया कोई नाही, जे तर्जनी देखी मर जाही। फिर कोटि कुलिस समवचन तुम्हारा, व्यर्थ धरहु धनु बान कुठारा। ये भी पंक्ति लक्ष्मण के द्वारा ही कही हुई है। एक अन्य अवसर पर लक्ष्मण की व्यंग्यपूर्वक बातें देखिए, भृगुवर परसु देखा मोही दिखावहु मोही, विप्र बिचारी बचो नृपदोही, मिले न कबहु सुभट रणगाड़े, द्विज देवता धरही के बाड़े। इन साक्ष्यों के आलोक में हम देखते हैं कि पूरे प्रसंग में व्यंग्य का अनूठा सौंदर्य विद्यमान है। तो इतने सारे प्रसंग दे रखे हैं, इन प्रसंगों के आधार पर हम पूरा कह सकते हैं कि वास्तव में राम लक्ष्मण संवाद है पूरा व्यंग्य पर आधारित है। अब निम्नलिखित पंक्तियों में प्रयुक्त अलंकार को पहचान करके लिखनी है। आपके पास में कुछ पंक्तियां दे रखी हैं, इनके अनुसार देखिए, बालक बोली बधो नहीं तो ही। दूसरी है कोटि कुलिस सम वचन तुम्हारा। तीसरी जो पंक्ति है वो देखिए, तुमहु तो काल हाक जनु लावा, बार बार मोहि लागू बुलावा, लखन उत्तर आहुति सरिस भृगुवर कोप कृसानु, भरत देखी जल सम वचन बोले रघुकुल भानु। तो सबसे पहले में है देखिए बालू बालक बोली बधो नहीं तो ही। तो इसमें देखिए पहला शब्द है आपके पास में बालक, दूसरा है बोली, तीसरा है बधो। तीनों में ब ब ब ब वर्ण की आवृत्ति के कारण यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। ब वर्ण की आवृत्ति होने पर अनुप्रास अलंकार, जहां पर एक ही वर्ण दो या उससे अधिक बार आवृत्ति होती है यानी कि पुनः आता है तो वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है। ये अनुप्रास अलंकार की पहचान तो ये यहाँ पर हो गया। कोटि कुलिस सम वचन तुम्हारा सम, उपमेय वचन की उपमान कुलिस से समानता दिखाने पर कोटि कुलिस में क वर्ण की आवृत्ति होने पर अनुप्रास अलंकार है। देखिए यहाँ पर समानता जहाँ पर दिखाई है सम का, वहां पर उपमा अलंकार है और कोटि कुलिस में क वर्ण की आवृत्ति होने से अनुप्रास अलंकार है। तो एक उसमें जब आप ये वाला देखेंगे कोटि कुलिस समवचन तुम्हारा, तो कोटि कुलिस में आपके पास में आ जाएगा अनुप्रास अलंकार और सम होने के कारण से यहाँ पर आ जाएगा समानता दिखाई गई है उपमेय और उपमान में, तो यहाँ पर आ जाएगा आपके पास में उपमा अलंकार। तो दो अलंकार एक ही पंक्ति में, उपमा अलंकार है सम के कारण से और कोटि कुलिस में अनुप्रास अलंकार है। ये समझ गए बच्चों। अब देखिए तुम्हें तो काल हाकु जन लावा, यह उत्प्रेक्षा वाचक शब्द जनु से उत्प्रेक्षा अलंकार है। वाचक शब्द जनु है, मनु है, जानो है, ये शब्द जहाँ आते हैं वहां पर उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा अलंकार की बहुत अच्छी पहचान होती है, बहुत सुंदर पहचान होती है। जहाँ पर ये जनु, मनु, मानो ये शब्द आते हैं वहां पर उत्प्रेक्षा अलंकार आता है।
बार बार मोही लागी बुलावा, <clears throat> बार बार में शब्द में आवर्ती होने पर यहाँ पर पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। बार बार एक ही शब्द बार बार आया है, ठीक है ना, एक ही शब्द जब बार बार आता है यानी कि वही शब्द की आवृत्ति होती है तो वहां पर हो जाता है पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार। बार बार आने से यहाँ पर पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार हुआ। तो अब आता है चौथा आपके पास में लखन उत्तर आहुति सरिस भृगुबर भृगुबर कोप कृसानु भरत देखी जल सम वचन बोले रघुकुल भानु। लखन उत्तर आहुति सरिस भृगुवर कोप कृसानु में उपमावाचक शब्द सरिस के प्रयोग से उपमा अलंकार है। ये देखिए सरिस जो शब्द आया है इसके कारण से यहाँ पर उपमा अलंकार हो गया है। यहाँ लखन उत्तर उप, लखन क्या है, लखन का उत्तर उपमेय है और आहुति क्या है, उपमान है। यहाँ पर सरिस शब्द का प्रयोग हुआ है ना, इसलिए बच्चों यहाँ पर किसका कौन सा अलंकार है, उपमेय अलंकार है। अब भृगु भृगुवर कोप कृसानु में, भृगुवर कोप और कृसानु में अभेद दिखाया गया है। इन दोनों में देखिए अभेद, दोनों एक दूसरे से अलग नहीं है, एक ही प्रतीत होते हैं, अतः रूपक अलंकार है। इन दोनों में क्या है, रूपक अलंकार है। बढ़त देखी जल सम वचन, जल सम, जल के समान, जल के समान, जल के समान वचन, तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर फिर हो गया उपमा अलंकार। जल सम वचन, तो यहाँ पर फिर कौन सा अलंकार हुआ, उपमा अलंकार। यहाँ उपमेय वचन और जल उपमान है। बोले रघुपर रघुकुल भानु में, रघुकुल और भानु में अभेद दिखाया गया था, यहाँ रूपक अलंकार है। जहाँ पर अभेद उपमेय और उपमान में अभेद होता है यानी कि भेद स्थापित नहीं किया जाता, वहाँ रूपक अलंकार। और जहाँ पर <clears throat> उपमेय और उपमान की तुलना की जाती है वहाँ पे उपमा अलंकार आता है। तो इस प्रकार से आपको एक एक बार समझ में आ गया होगा कि कौन सा अलंकार किस प्रकार से है। तो अब देखिए आपके पास में ये हो गए हैं आपके पास में बच्चों पूरे के पूरे दस प्रश्न, प्रश्न नौ आपके पास में पूरे के पूरे नौ प्रश्न, सॉरी दस प्रश्न हो गए हैं आपके पास में आपके पाठ्य पुस्तक के लक्ष्मण परशु लक्ष्मण परशुराम संवाद के। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, नमस्कार।